हलो फ्रेंज मैं परीडा मर्चन मेरे लाउन एन आउन चैनल पे आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे लिप बाम जो ठंडियों की सिजन आ रही है तो बहुत ही काम की चीज है यह उसके लिए हमें पेट्रोलियम जेली या वेसलिन एक टी स्पूल लेना है यह हमारी लिप्स के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट डेंगा चॉप काले हो जाते है उसके लिए भी बहुत अच्छा रिजल्ट डेता है तो यह ज़रूर आप बना के यूज करीए उसी में हमें पेट्रोलियम जेली या वेसलिन आप जो ले रहे है उसमें हमारी घर की कोई लिप्स्टिक हो कोई भी कलर की आप ले सकते हैं तो यह मेरे red कलर की लिप्सिक सी उसमें से मैंने थोड़ा सा 1 फोर्ट टीश्पून से भी आदा हमें लेना है थोड़ा सा और दोनों को हमें अच्छी तरह से मैल्ट कर दे रहा है या तो आप microwave में melt कर सकते है या फिर double boil में melt कर सकते है melt होने के बाद उसको हमें अच्छी तरह से mix कर देना है ये lip balm हमारे lips को नरिस करता है और बहुत ही अच्छी तरह से moisturizer देता है ये देखे ये दोनों को अच्छी तरह से mix कर देना है को किON अटोने के बाद अच्छी तरह से का निक्स हो जाता है। मैं अ explains one को को अधैर्ट टीस्पून को अच्छी तरह से मिक्स कर देले और जा कि कि यह में अफ़ बनाये मैं यूज करिए मेरी बीडियो को कमेंट करिए लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को तो मेरी जो जो नही नही वीडियोस आएंगी वह आपको तुरंती मिल जाएंगी उसी में एक टीस्पुन लेमन जूस डाल देना हमें और अच्छी तरह से मिक्स कर देना है मिक्स करके आप ऐसे कोई भी खा लिया ऐसे छोटा कंटेनर हो डबी में भर दीजे और थोड़ी देर फ्रीज में रखके फिर आप यूस करिए इसा यह हमारा दूसरा लिप बाम है जो कोको बटर लिब बाम है इसमें भी हमें पेट्रोलियम जेली या वेसलीन एक टीस्पुन लेना है इसमें सिया बटर और कोको पाऊडर यूज किया है तो ये भी लिप्स के लिए जो बहुत ये ची तरह से मॉइस करता है और लिप्स को सॉफ्ट भी रखता है इसमें एक इंच जितना हमें ये सिया बटर का पीज डालना है और इसी दोनों चीजों को हमें मेल्ड कर देना है ऐसे ही आप माइक्रोवेब में करिए या डबल बॉil करिए ये देखे, मिक्स होने के बाद अच्छी तरह से थुड़ा मिक्स करना है गरम होने के बाद सिया बटर हो और मैसली अच्छी तरह से मिक्स हो जाना चाहिए या पेट्रोलियम जेली दोनों को मिक्स कर दीजे यह बहुत ही सिंपल और इजी है और इसका जो चौकलेट का फ्लेवर है बहुत ही अच्छा लगता है लगाने के बाद भी इसमें आप कोको पाउडर की बजाए आप स्ट्रॉबेरी क कैप्सूल डालनी है एक डाल देना है हमें उसको भी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करना है अब यह हम कोको बटर लिप बाम बना रहे है तो मैं इसमें थोड़ा सा कोको पाउडर डालूगे 1-4 टीस्पून जितना आप इसकी बजाए स्ट्रॉबेरी क्रस भी डाल सकते है इ थोड़ा सा कलर के लिए जो लिक्विड लिपसिक रहती है वो मैंने डाला है अब नहीं भी डालेंगे तो चलेगा कोको का फ्लेवर इसमें बहुत है अच्छा आता है अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसको भी हमें डबी में भरके फ्रीज में रखके फिर अब रखके प्लेवर टूब करना है अब लिए इसमें लिएए नहीं दो लिए लुटार गच्छा है अच्छी और बश्श्राओ